नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का government education में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आगे के साइंस के क्वेश्चन देखने वाले हैं और ये आपके मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं साइंस के। और करीबन जो है वो 10 से 15 क्वेश्चन आपको साइंस के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे mp police constable में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है वो एक टॉपिक हो जाता है। और तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, रोडोप्सिन, रोडोप्सिन जिसे दृष्टि वैगनी भी कहा जाता है, मानव शरीर में कहाँ स्थित है? ऑप्शन है यहाँ पर बाल, हाथ, आंख, नाखून। तो आपको यहाँ पर क्वेश्चन पढ़ के ही समझ में आ रहा होगा कि दृष्टि वैगनी भी कहा जाता है, मतलब दृष्टि मतलब आंख से हम देखते हैं तो ये आंख में प्रेजेंट रहता है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी ऑप्शन। आंख में काफ़ी चीज़ें जो है वो रहती हैं और यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर कि ये वाला आप जो पार्ट देख रहे हो, ये वाला आगे का हिस्सा देख रहे हो, इसे बोलते हैं कॉर्निया। और कॉर्निया का, का बात की जाए तो जो नृत्य नेत्र से अगर दान करते हैं, जैसे कहा जाता है कि किसी ने नेत्र दान किए हैं, तो नेत्र पूरा नहीं, पूरा दान नहीं करते हैं आपको, सिर्फ जो कॉर्निया वाला पार्ट होता है इसे ही जो है वो दान किया जाता है। ठीक है, ये यहाँ पर लेंस लगा रहता है और लेंस जो रहता है इसमें कौन सा रहता है, कॉन्वेक्स लेंस रहता है। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि अपनी आँख में जो है वो किस प्रकार का लेंस जो है वो यूज होता है, तो वो होता है कॉन्वेक्स लेंस होता है। और यहाँ पर आप ये रेटिना देख रहे हो, यहाँ पर जो है वो ये ए, बात की जाए तो पर्दा जो रहता है और यहाँ पर जो है वो इमेज बनती है और यहाँ पर उल्टी बनती है, और जिससे ऑप्टिकल नर्व क्या करती है उसको ब्रेन में ले जाती है और ब्रेन से जो है वो सीधा होकर जो है हमें जो हमारा इमेज होती है वो सीधी बनती है। और रेटिना में जो है वो दो सेल प्रेजेंट रहते हैं और कौन-कौन से रहते हैं वो आपको याद रखना है। एक होता है रोड सेल, रॉड सेल और एक होते हैं कॉन सेल। अब इनका काम क्या है, रॉड सेल का काम होता है कि रात्रि में देखने के लिए, ठीक है, रात्रि में आपको देखने के लिए रॉड सेल की ज़रूरत पड़ती है, और जबकि कॉन सेल जो रहते हैं वो कलर को डिफाइन करने के लिए। तो जिन लोगों को कलर ब्लाइंडनेस होती है वो उसके क्या रहते हैं, जो कॉन सेल रहते हैं उनके वीक रहते हैं, और जिनको रतौंधी हो जाती है तो उनके रॉड सेल वीक रहते हैं। तो ये दोनों ही मदद करते हैं। अब रात में जो उल्लू देखता है उसके रॉड सेल बहुत ही जो है स्ट्रॉन्ग रहते हैं, जिसकी वजह से वो रात में देख पाता है। ठीक है, तो ये दोनों ही चीज़ें आपको याद रखना है। यहाँ पर जो रहती है वो पीपल्स प्रेजेंट रहती है, इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा उपकरण कान के पर्दे की जांच के लिए उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है यहाँ पर ओटोस्कोप, पॉलीग्राफ, ऑप्टोमीटर, फोनोग्राफ। तो इसका आंसर हो जाएगा ओटोस्कोप। ओटोस्कोप जो है पर्दे की जांच, कान का जो पर्दा रहता है उसकी जांच के लिए यूज किया जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस तरीके का रहता है और आप देख सकते हो ये जो लगा हुआ है यहाँ पर, इसके माध्यम से जो है इस कान में डाला जाता है और इसमें जो है वो हमें स्क्रीन पर सब दिखाई दे जाता है। तो ये रहता है ऑटोस्कोप। यहाँ पर आप देख सकते हो ये पॉलीग्राफ दिया हुआ है। पॉलीग्राफ का काम क्या रहता है, इसका यूज हम करते हैं सच को जानने के लिए, या अगर कोई व्यक्ति झूठ बोलता है तो उसका पॉलीग्राफ टेस्ट किया जाता है। ओके, ये बहुत ही मतलब रेयर कंडीशन में ये किया जाता है, बिल्कुल कि हाँ आप ज़रूरी है तभी किया जाता है पॉलीग्राफ टेस्ट को। तो ये दोनों ही चीज़ें आपको याद रखनी है।
नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए क्या बोला गया है। अच्छा, आप इसमें एक चीज़ और याद रखना है, जो कान रहता है हमारे कान में जो है तीन प्रकार की हड्डियाँ होती हैं और तीनों के नाम आपको याद होना चाहिए। और हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो प्रेजेंट रहती है वो भी कान में रहती है, जिसे हम स्टेपिस कहा जाता है, ठीक है। तो तीन हड्डियाँ रहती है, एक होता है मेलियस, एक होती है इंकस और एक होती है स्टेपिस। तो एक कान में जो है तीन होती हैं और दोनों कानों में मिला के जो है वो छः हड्डियाँ हो जाती हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए ग्रीन हाउस गैस पूछा गया है कि इसमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो ग्रीन हाउस गैस जितनी भी है आपको सभी याद होना चाहिए। और देखिए यहाँ पर जलवाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन जो रहती है ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है। नाइट्रोजन आपको पता हो तो हमारे एटमॉस्फेयर में करीबन जो है वो सेवेंटी एट परसेंट जो है वो नाइट्रोजन पाई जाती है। बाकी देखिए जलवाष्प हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड हुआ और मीथेन हुआ, ये जो है सभी ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं। और बात की जाए तो एक होती है नाइट्रस ऑक्साइड जिसे हम लाफिंग गैस भी कहते हैं, वाटर वेपर आप जलवाष्प कहा जाता है, और क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो ये सभी जो है वो ग्रीन हाउस गैसेस रहती हैं। तो आप देख सकते हो सबसे ज़्यादा जो परसेंटेज रहता है वो किसका रहता है, कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्साइड का रहता है जो कि सिक्सटी फोर परसेंट है। उसके बाद मीथेन का, फिर उसके बाद बाकी जो अदर गैसेस होती हैं जैसे कि नाइट्रस ऑक्साइड हुआ है तो इसका सिक्स परसेंट रहता है। तो ये भी आपसे पूछ लिया जाता है कि सबसे ज़्यादा कौन सी gas green house gas present रहती है, तो याद रखना है कार्बन डाइऑक्साइड रहती है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि गुलाबी नीले, लाल गुलाबी नीले बैंगनी रंग के फूल मुख्य रूप से किस नामक रंजक या पिगमेंट से आते हैं। तो जो फूल होते हैं गुलाबी हुए नीले हुए, तो ये किसकी वजह से आते हैं, तो ये जो है वो एंथोसाइन एंथोसाइनिन्स, ओके, तो एंथोसाइनिन्स की वजह से जो है आते हैं। नाम थोड़ा अजीब है, एंथोसाइनिन्स, एंथोसाइनिन्स की वजह से जो है वो फूल का रंग आता है। तो याद रखना है यहाँ पर एक क्लोरोफिल दिया हुआ है, तो क्लोरोफिल जो रहता है वो हरी पत्तियों में होता है, जिसकी वजह से हरी होती हैं, तो वो पत्तियों की वजह से होता है, ठीक है। तो क्लोरोफिल जो हरा रंग रहता है वो पत्तियों में प्रेजेंट रहता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक शब्द का उपयोग किसके संदर्भ में किया जाता है। ऑप्शन है यहाँ पर रक्त धमनियों का पता लगाना, आंखों की दृष्टि में समस्या का पता लगाना, रक्तचाप का पता लगाना, रक्त प्लेटलेट्स की गिनती करना। तो आपको पता हो तो रक्तचाप यानी जो ब्लड प्रेशर रहता है उसकी नापने के लिए हम इसका यूज करते हैं, ये शब्द जो है वो यूज करते हैं। दरअसल जो हमारा ब्लड प्रेशर रहता है नॉर्मल वो कितना रहता है, 120 से 180 के बीच रहता है। और ये जो 120 रहता है वो रहता है सिस्टोलिक और 80 रहता है वो रहता है डायस्टोलिक, ठीक है, याद रखना है आपको। और जो ब्लड प्रेशर बढ़ता है किसी भी किससे बढ़ता है, कोलेस्ट्रॉल किसी का ज़्यादा होता है तो ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ने लगता है। हमारे शरीर में जो है वो पाँच से छः परसेंट, पाँच से छः लीटर जो है वो ह्यूमन में जो है ब्लड रहता है। और ब्लड जो रहता है वो एक कनेक्टिव टिश्यू है। ब्लड का जो लाल रंग रहता है वो किसकी वजह से होता है, हीमोग्लोबिन की वजह से होता है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर तो आप देख सकते हो यहाँ की ये डेफिनेशन ही दिया हुआ है। दरअसल जो सिस्टोलिक होता है तो ये क्या रहता है, जो संकुचन के दौरान जो अधिकतम दबाव होता है तो मुक्त अवधियों के माध्यम से जो हृदय ब्लड होता है तो वो छोड़ा जाता है। तो ब्लड छोड़ा जाता है तो वो क्या रहता है, सिस्टोलिक रहता है, संकुचन हो जाना, ठीक है। और जो रिलैक्स हो जाती हैं तो वो डायस्टोलिक होता है, ठीक है। हृदय में जो रिलैक्स होता है, विस्तार चरण होता है, तो वो किसके दौरान होता है, तो वो होता है डायस्टोलिक की वजह से होता है। इसमें क्या होता है, न्यूनतम दबाव रहता है। और अधिकतम दबाव किसकी वजह से होता है, सिस्टोलिक की वजह से होता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी किस, जिसे L I D A R, इसका फुल फॉर्म पूछा गया है सीधा सीधा कि रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग, इसका आंसर हो जाएगा हमारा एक ऑप्शन। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। रोगों, रोगियों की धड़कन, दिल की धड़कन के मापने में अस्पताल में किस कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है? तो धड़कन जो रहती है वो रोगियों की, आपने देखा होगा कुछ इस तरीके से जो है वो धड़कन नापते हैं, चल रहा है, वो पल्स रहती है, वो धड़कन नहीं रहती है, वो पल्स रहती है, ठीक है। तो दिल की धड़कन नापने के लिए जो हाइब्रिड कंप्यूटर रहते हैं, और हाइब्रिड कंप्यूटर इसमें क्या रहता है, जो एनालॉग हुए और डिजिटल हुए दोनों तरह की क्षमता होती है इसमें, सुपर कंप्यूटर भी हम कह सकते हैं इसको। तो हाइब्रिड कंप्यूटर जो रहते हैं इसकी मदद से जो है वो दिल की धड़कन मापने में हमें यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसकी कमी से घेंघा रोग हो जाता है? तो ऑप्शन है यहाँ पर calcium, iodine, vitamin C, vitamin A. तो आसान सा क्वेश्चन है, जो आयोडीन की कमी से जो है वो घेंघा रोग हो जाता है। और घेंघा रोग जो रहता है, जो हमारा थायराइड ग्लैंड रहता है, जो हमारे गले में प्रेजेंट रहता है, तो ट्रकिया के नीचे जो हमारा रहता है वहीं पर, तो उसमें क्या रहता है, आयोडीन की कमी से थायराइड ग्लैंड जो रहता है वो बढ़ जाता है। तो वो किसकी वजह से, आयोडीन की कमी से होता है। और थायराइड ग्लैंड आपको पता हो तो थायरोक्सिन हार्मोन जो है वो रिलीज करता है, हार्मोन रिलीज करता है। एक एंडोक्राइन, एंडोक्राइन जो है वो ग्लैंड है, ये ये भी पूछ लिया जाता है, तो याद रखना है आपको। देखिए कैल्शियम की बात करें तो कैल्शियम आपको पता हो हड्डियों में जो रहता है, और कैल्शियम की कमी से हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। विटामिन सी जिससे एस्कर्वी रोग हो जाता है, और विटामिन ई से जो है वो रतौंधी हो जाती है। और इसका नाम क्या होता है, रासायनिक रेटिनॉल होता है, साइंटिफिक नेम याद रखना है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस गैस की गंध सड़े हुए अंडे की गंध के समान होती है? ऑप्शन है यहाँ पर अमोनिया, क्लोरीन, मिथाइल आइसोसाइनाइड और हाइड्रोजन सल्फाइड। तो इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन सल्फाइड, H two S जो रहती है वही जो है सड़े गड़े सड़े अंडे की तरह जो है वो गंध देती है। और यहाँ पर आप देख रहे हो मिथाइल आइसोसाइनाइड, मिथाइल आइसोसाइनाइड आपको पता हो तो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी तो उसमें हुई थी। और ये मिथाइल आइसोसाइनाइड दरअसल किस में यूज किया जाता था, ठीक है, तो किस में यूज किया जाता था, ये पीड़कनाशी थी, ठीक है, पीड़कनाशी यानी पेस्टिसाइड जिसे बोलते हैं, तो वो मिथाइल आइसोसाइनाइड जो गैस है वो एक पेस्टिसाइड है या पीड़कनाशी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर के किस अंग में कार्बोहाइड्रेट को ग्लाइकोजन के रूप में संगठित किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, और पेट, छोटी आंत, बड़ी आंत और जिगर, तो जिगर मतलब लीवर, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा लीवर में जो है ये कार्बोहाइड्रेट को ग्लूजन, ग्लूकोज के रूप में परिवर्तित करता है। और लीवर के बारे में मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन आप, आपको बता देता हूँ कि इसका जो वजन रहता है वो एक से दो के जी के बीच रहता है। हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कहा जाता है इसको, लीवर को। और ये अमोनिया को, अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करता है, ठीक है। ग्लूकोज का जो भाग होता है वो ग्लाइकोजन में जो रहता है और कार्बोहाइड्रेट जो रहता है ये कार्बोहाइड्रेट को ग्लाइकोजन के रूप में परिवर्तित करता है। ग्लूकोज क्या है, एक तरीके से कार्बोहाइड्रेट रहता है। और प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन उत्पादन में एक प्रोटीन रहती है फाइब्रोजन, जो रक्त का थक्का जमाने में हमारी मदद करती है। तो ये क्या लीवर में ही होती है। और एक होती है हेपरिन, हेपरिन भी एक प्रोटीन रहती है जो शरीर के अंदर जो रक्त बह रहा है उसमें थक्का ना जम जाए। देखिए बाहर अगर कोई ब्लड बाहर निकल रहा है तो थक्का जमे तो वो क्या हो रहता है, फाइब्रोजन की वजह से। और शरीर के अंदर अगर थक्का नहीं जम रहा है तो वो किसमें, वो कौन सी प्रोटीन मदद करती है, हेपरिन मदद करती है। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है। और अगर मान लो किसी को जहर दे के मार दिया गया है तो वो किससे पता पड़ेगा, तो वो लीवर से ही पता पड़ेगा। लीवर की जांच की जाती है तो उससे पता पड़ जाता है कि इसको जहर दिया गया है, किसी और तरीके से मारा गया है। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये कुछ इस तरीके का जो है वो लीवर रहता है, आप देख सकते हो यहाँ पर पूरा। नेक्स्ट है यहाँ पर जरा दूरदर्शी यानी प्रेस बायोपिया को किस, किससे सही करने के लिए किस लेंस का उपयोग किया जाता है, प्रेस बायोपिया। तो प्रेस बायोपिया के लिए द्वि फोकल लेंस यानी बाईफोकल लेंस का जो है वो यूज किया जाता है प्रेस बायोपिया को, जरा दूरदर्शी को, ठीक है। और बेलना की देखिए उत्तल लेंस की बात की जाए तो ये हाइपर मायोपिया का यूज किया जाता है। मायोपिया की बात की जाए तो अवतल लेंस का जो है वो यूज किया जाता है मायोपिया में। हाइपर मायोपिया में उत्तल लेंस का, बेलनाकार की लेंस की बात की जाए तो एस्टिमेजेट एस्टिमेजेट होता है एक, तो उसमें जो है वो बेलनाकार लेंस का यूज किया जाता है। हमारे आँख में जो प्रेजेंट रहता है वो कौन सा रहता है, हमारे पास जो है कॉन्वेक्स लेंस प्रेजेंट रहता है। नेक्स्ट है यहाँ पर प्रकाश की किरणें आँखों के सामने जिस बाहरी और पारदर्शी संरचना से होकर आँख में प्रवेश करती है उसे क्या कहा जाता है। तो आपने देखा था कि आंखें मैंने डायग्राम में बताया था, सबसे ऊपरी पहली जो परत थी वो क्या थी, कॉर्निया थी। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, जिसे श्वेत पटल भी कहा जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर विद्युत प्रतिरोध की एसआई मात्रक पूछी गई है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओम हो जाएगा। विद्युत प्रतिरोध की एसआई मात्रक होती है वो ओम होती है। एम्पियर जो रहती है वो करंट की रहती है। मोल किसकी रहती है, पदार्थ की मात्रा या अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, ठीक है, पदार्थ की मात्रा की होती है, पदार्थ की मात्रा की। और वोल्ट की बात की जाए तो वोल्ट किसकी होती है, पोटेंशियल की।
इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल की हो जाती है। अगला क्वेश्चन, हर्ट्ज किसकी एसआई मात्रक होती है? तो आप सभी को पता होगा आवृत्ति की जो है वो हर्ट्ज जो रहती है वो मात्रक रहती है। ऊर्जा की बात की जाए तो ऊर्जा की जो रहती है वो क्या रहती है? जूल रहती है, जी यू एल ई, ठीक है। बल की बात की जाए तो बल की जो रहती है वो न्यूटन रहती है। वहीं हम बात करें दाब की जो रहती है वो पास्कल रहती है। तो इन सभी को आपको याद रखना है। अगला है यहाँ पर लोह पर जंग लगना किसका उदाहरण है? तो ये ऑप्शन है यहाँ पर क्षरण, द्रवण, ज्वलन और बाष्पीकरण। तो इसका आंसर हो जाएगा क्षरण, यानी लोहा जब जंग लगता है तो वो क्षरने लगता है, यानी उसको ख़त्म होने लगता है, ठीक है। और ये किस तरीके की अभिक्रिया होती है? ये जो रहती है वो रासायनिक अभिक्रिया रहती है। देखिए दो तरह की अभिक्रिया होती है, एक भौतिक होती है, एक रासायनिक होती है। तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि लोहे में जंग लगना किस तरह की अभिक्रिया है, तो वो रासायनिक अभिक्रिया होती है। एक छोटी सी डेफिनेशन आपको बता दूं कि रासायनिक अभिक्रिया वो होती हैं जो रिवर्स जो है वो वापस नहीं आ सकती। जैसे कि आप माला केला है, केला अगर सड़ जाता है तो क्या वो वापस से सही हो सकता है? नहीं हो सकता। लेकिन अगर मैं बात करूं कि जैसे बर्फ़ है और बर्फ़ को जो है वो पानी बना देंगे और फिर पानी से जो है वो बर्फ़ बन जाएगा, तो ये कौन सी हो जाती है? भौतिक होती है। तो भौतिक में क्या होता है, जैसे रिवर्सिबल प्रोसेस होती है, ठीक है। और इनरिवर्सिबल प्रोसेस जो रहती है वो किस में रहती है? रासायनिक अभिक्रिया में। और लोहे में जब जंग लगता है तो उसका वजन क्या होता है? बढ़ जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो लोहे में जब जंग लगता है तो बढ़ता है, तो ये भी आपको याद रखना है। तो ये थे फिफ्टी क्वेश्चन, I hope आपको पसंद आए होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और आप कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.